Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल jrtutorials में। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे और अच्छी तरीके से आप सभी की पढ़ाई चल रही होगी। दोस्तों आप 11th स्टैंडर्ड में हो तो मैंने आपसे एक चीज पूछा था कि क्या आपको 11th स्टैंडर्ड का स्ट्रैटेजी वीडियो चाहिए, तो बहुत सारे बच्चों का कमेंट आया था कि यस सर हमें चाहिए, जैसे टेंथ के लिए हमने बनाया, ट्वेल्थ के लिए हमने बनाया। तो दोस्तों मैं आपसे वादा करता हूं कि जस्ट कुछ ही दिनों के अंदर आप लोग के लिए 11th स्टैंडर्ड का स्ट्रैटेजी वीडियो आपको मिलेगा, जो आपके यूनिट टेस्ट प्लस जो फाइनल एग्जाम जो लगभग मार्च के आसपास, अप्रैल के आसपास जो होता है उसको हम कवर कर रहे होंगे। तो टेंशन बिल्कुल मत लेना, स्ट्रैटेजी वीडियो बहुत जल्दी आ जाएगा, आप लोग कमेंट कर सकते हो उसके लिए। और साथ ही में जो आप लोग 11th Chemistry का डिमांड कर रहे थे, देखो चैप्टर्स की शुरुआत तो हमने कर दी है, ठीक है। वैसे 11th Chemistry मेरा सब्जेक्ट नहीं है, लेकिन फिर भी मैं कोशिश कर रहा हूँ आप लोग के लिए पढ़ाने के लिए, ठीक है। बाकी आपको मैथ्स तो मिल ही रहा है, संजीव सर फिजिक्स पढ़ा ही रहे, कंटिन्यूस मिल रहा है, पूरा मेहनत किया जा रहा है आप लोग के लिए। बायोलॉजी में खुद पढ़ा रहा हूँ, बीच बीच में बहुत सारे चैप्टर जो है वो अभिषेक सर लेने वाले हैं, ठीक है। उनका ट्वेल्थ बायोलॉजी है ना, इसके लिए वो इलेवंथ बायोलॉजी के ऊपर भी फोकस करेंगे जैसे जैसे समय मिलेगा। तो यार देखो हम आपके लिए मेहनत कर रहे हैं, लेकिन इस चीज में ना मुझे आप लोगों की सपोर्ट की जरूरत है। अगर आप सपोर्ट दिखाओगे तो हमें एक एहसास होगा कि यार हमारे बच्चे हमारे लिए खड़े हुए, हमारे बच्चे हमसे हमारे पीछे खड़े हुए। तो ये जब हमें एहसास होता है ना तो हम और ज्यादा निडर होकर काम करते हैं और, और ज्यादा मेहनत करते हैं, ठीक है। क्योंकि देखो आपका जो प्यार और सपोर्ट है ना, यही हमें और ज्यादा एंथुसियाज्म देता है, जज्बा देता है ना बोलते, तो वो आपसे ही मिलता है। तो अगर आप इतना अच्छा रिस्पॉन्स नहीं दोगे तो यार हमें भी कहीं ना कहीं थोड़ा सा डिमोटिवेशन आ जाएगा। हम पूरी कोशिश करते हैं मोटिवेटेड रहने के लिए, हम आपको मोटिवेट करते भी है जेआर टॉक्स पे वीडियोस बना के, लेकिन इस वक्त 11th स्टैंडर्ड के लिए भी हमें आप लोग की सपोर्ट की जरूरत है। तो जितने भी बच्चे होंगे यार 11th में, सभी को यार बता देना jrtutorials पे वीडियोस कंटिन्यूस आ रहे हैं और लास्ट में तो और बेहतरीन वीडियोस आने वाले, लाइव रिविजन्स आपको मिलेंगे, वो सभी चीज के लिए प्लानिंग हो चुकी है, बस धीरे धीरे इंतजार करना, बहुत सारी चीजें आपको मिलेंगी। केमिस्ट्री के लिए भी नए टीचर्स हायर हो जाएंगे, जितना हो सके मैं कराने की कोशिश कर रहा हूं, लेकिन जैसे हायर हो जाए आपको वो टीचर्स भी पढ़ाएंगे काफी अच्छी तरीके से, तो टेंशन बिल्कुल मत लेना। आज क्या लाया हूं, 11th Chemistry का एक नया चैप्टर शुरुआत कर रहे हैं जिसका नाम है modern periodic table. बेहतरीन चैप्टर है और हो सकता है आपको ये यूनिट टेस्ट में आया भी, अभी जो अपकमिंग यूनिट टेस्ट है इसमें शायद ये चैप्टर आने भी वाला है, तो अच्छे से पढ़ना। आज पहला लेक्चर है तो ध्यान से देखना, कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट हम आप आज आपको बताने वाले हैं। तो सबसे पहले Instagram पे अगर आपने फॉलो नहीं किया तो जरूर से कर लेना, टेलीग्राम पे कर सकते हो, ठीक है, ज्वाइन हो जाना। jrtutorials का ऐप बन के रेडी है जिसमें आपके आने वाले टाइम में वीडियोस मिलेंगे, कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट रहेंगे, कुछ पेड रहेंगे, लेकिन बहुत नॉर्मल से प्राइस पे रहेंगे, वो अलग बात है, बात की बात है, लेकिन आप एप्लीकेशन तो एटलीस्ट डाउनलोड कर लो और उसमें अच्छे अच्छे रिव्यूज दे दो, ठीक है। अभी उसमें कंटेंट्स धीरे धीरे बन रहे हैं, रेडी होंगे तो हम लोग लॉन्च कर देंगे उसको, ठीक है। तो keep watching, keep studying hard. तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो देखो ये चैप्टर किस बारे में है, देखो modern periodic table, ये जो चैप्टर है इसका इंट्रोडक्शन क्या है, बेसिक तौर पे क्या है। जैसे आपको याद होगा कि हमने इसके पहले टेंथ स्टैंडर्ड में साइंस वन में एक चैप्टर पढ़ा था जिसका नाम था दोस्तों periodic classification of elements. Second chapter था, अगर आपको याद होगा, नहीं याद है कोई बात नहीं, हमारे टेंथ स्टैंडर्ड के वीडियोस अवेलेबल है, आप अच्छे तरीके से देख के पढ़ाई कर सकते हो, ठीक है। तो जितना हो सके मेहनत करना, ठीक है, क्योंकि अब आपको जो चीजें मैं बताने जा रहा हूं, ठीक है ना, आपको जो चीजें मैं बताने जा रहा हूं ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट इसलिए भी हो जाती है कि आप लोग को ये चीज समझना पड़ेगा कि क्या इस टॉपिक में होने वाला है। तो modern periodic table हमने पीरियोडिक क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट्स में हमने डिस्कस किया था। क्या डिस्कस किया था कि वो जो चैप्टर था इसमें अलग अलग साइंटिस्ट आए थे और उन्होंने अलग अलग रूल्स बताए थे एलिमेंट्स को क्लासीफाई करने के लिए। तो हमने एक बेसिक चीज डिस्कवर किया था, अगर आपको याद आ रहा होगा तो हमने एक चीज डिस्कवर किया था कि नाइनटीन्थ सेंचुरी में थर्टीन एलिमेंट्स नोन थे, तीस एलिमेंट्स जो थे वो नोन थे, थर्टी एलिमेंट्स जो थे वो नोन थे। ये आपको याद रखना है, करेक्ट है। थर्टी एलिमेंट्स जो थे वो आपको याद रखना है। ओके, अब यहां पे जो मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं बेस्ड ऑन फिजिकल प्रॉपर्टीज, यानी कि जो फिजिकल प्रॉपर्टीज था, ठीक है, उसके आधार पे, उसके आधार पे आपको एक चीज समझना पड़ेगा कि जितने भी थर्टी एलिमेंट्स उस टाइम पे नोन थे, उस टाइम पे थर्टी एलिमेंट नोन से मतलब कितने, नाइनटीन सेंचुरी में, मतलब उन्नीसवीं सदी की ये बात है, ठीक है, तो उन्नीसवीं सदी की ये बात है, तो उस टाइम पे थर्टी एलिमेंट जानते थे और फिजिकल प्रॉपर्टीज के आधार पे जो क्लासिफाइड हुआ था वो हुआ था metals, non metals and metalloids, ठीक है। तो मेटल्स थे, नॉन मेटल्स थे एंड मेटलॉइड्स थे, ये तीन कैटेगरी में उस एलिमेंट को क्लासिफाई किया गया था, क्योंकि obviously according to the some physical properties हम कोई भी चीज को कैटेगराइज कर सकते हैं। जैसे कि आज के डेट में हम लोग एक, इवन आप क्लासरूम में हो अगर, तो क्लासरूम में अगर जितने भी बच्चे पढ़ रहे हैं तो हम लोग एक कैटेगराइज कर सकते हैं कि ये बच्चे अस्सी परसेंट प्लस वाले हैं, ये बच्चे नब्बे परसेंट प्लस वाले हैं, ये बच्चे साठ परसेंट, ये वाले एवरेज वाले, तो हम क्लासीफाई कर सकते हैं। वैसे हमारे पास जितने भी एलिमेंट उस टाइम पे थे, नाइनटीन सेंचुरी में तीस एलिमेंट डिस्कवर हुए थे उस टाइम पे, ये तीनों को metals, non metals and metalloids के आधार पे क्लासिफाई किया गया था। अब बहुत सारे साइंटिस्ट जो थे उन्होंने बहुत सारे अलग-अलग मेथड से ट्राई किया कि ये जितने भी थर्टी एलिमेंट्स उस टाइम पे डिस्कवर हो चुके हैं इसको एक अरेंज किया जाए, एक, एक Periodic Table में, एक Periodic Table में क्या किया जाए, अरेंज किया जाए। तो उस टाइम पे क्या हुआ कि जितने भी साइंटिस्ट थे, ठीक है, तो वो एक अपना क्या बनाने लगे, Periodic Table बनाने लगे। लेकिन देखो Periodic Table बनाना ये आसान है, एक डब्बा में तैयार कर लूंगा, एक Periodic Table तैयार कर लूंगा, लेकिन उसमें एलिमेंट्स को अरेंज करना, उसमें एलिमेंट्स को डालना, ये किस आधार पे होगा वो अलग-अलग साइंटिस्ट ने अलग-अलग तरीके से बताया था। तो अब क्या होने लगा कि जितने भी एलिमेंट्स थे वो अब बढ़ने लगे, क्योंकि देखो एक एलिमेंट खोज हुआ, उसके बाद दूसरा आया, तीसरा आया, ऐसे करते करते एलिमेंट्स के जो संख्या थी, जो एलिमेंट्स के जो नंबर्स थे वो क्या होने लगे, अरेंजमेंट जो था एलिमेंट्स का वो इंक्रीज होने लगा। एंड जैसे जैसे इंक्रीज होने लगा तो इनको एक एक करके Periodic Table में अरेंज करना भी था। तो जितने भी साइंटिस्ट आए तो सबसे पहले डॉबेराइनर आया, उन्होंने ट्रायड बताया, ये भी आपने टेंथ में पढ़ा है। डॉबेराइनर ट्रायड की तीन एलिमेंट्स लेंगे, जिसमें पहले और तीसरे एलिमेंट का जो एटॉमिक मास रहेगा उसको डिवाइड बाय टू करेंगे, मतलब एवरेज निकालेंगे, वो सेकंड वाले एलिमेंट से मैच करेगा। तो ऐसे उसने किया, लेकिन एक समय आया कि हर बार जब वो करता गया तो यार सेम आ रहा था, लेकिन एक समय के बाद वो फेल हो गया, यानी कि डॉबेराइनर ट्रायड सक्सेसफुल नहीं हुआ। उसके बाद न्यूलैंड आए, तो न्यूलैंड जो साइंटिस्ट थे उन्होंने ऑक्टेव्स बताया कि पहला और आठवां जो एलिमेंट्स का जो फिजिकल प्रॉपर्टीज रहेगा वो सेम रहेगा, लेकिन आफ्टर द कैल्शियम वो सक्सेस नहीं हो पाए, तो वो भी फेल हो गया। मतलब डॉबेराइनर्स आए वो भी फेल हो गए, न्यूलैंड्स आए वो भी फेल हो गए, मतलब एक तरीके से पूरा का पूरा जितने भी उस टाइम पे एलिमेंट्स नोन थे वो पूरा डिस्कवर नहीं कर पाए थे, यानी अरेंज नहीं कर पाए थे Periodic Table में। तो एक समय आया 1869 में, लगभग नाइनटीन सेंचुरी के आसपास की ही बात है ये। तो जो मेंडेलीव थे, दिमित्री मेंडेलीव, ठीक है, एक साइंटिस्ट थे, उस टाइम तक 63 एलिमेंट्स का खोज कर लिया गया था। अब ये 63 एलिमेंट्स को ही लेके मेंडेलीव ने एक Periodic Table बनाया। उन्होंने अपना एक Periodic Table बनाया जिसका नाम उन्होंने रख दिया मेंडेलीव्स Periodic Table. क्या नाम रख दिया? मेंडेलीव्स Periodic Table नाम रख दिया। और ये जो मेंडेलीव थे उन्होंने ये एलिमेंट्स को कैसे अरेंज किया? They arrange in the increasing order of their atomic masses, यानी कि जो भी एलिमेंट्स उस टाइम पे खोजे गए थे उनका जो एटॉमिक मास रहेगा, ठीक है, एटॉमिक मास जो रहेगा that is number of proton plus neutron, you know that. तो जो एटॉमिक मास रहेगा उसके आधार पे जैसे जैसे समझ लो कि पहला हाइड्रोजन है तो उसका एटॉमिक मास वन है, ठीक है ना, उसके बाद समझ लो हीलियम है तो उसका एटॉमिक मास फोर है, ठीक है ना, उसके बाद लिथियम है, ठीक है, उसका एटॉमिक मास समझ लो कि सिक्स है। तो ऐसे जब इंक्रीज हो रहा है, वो वन के बाद फोर आ रहा है, सिक्स आ रहा है, तो इंक्रीजिंग ऑर्डर में, ठीक है, जैसे हम लोग बचपन में हम लोग पढ़ते थे ना असेंडिंग ऑर्डर डिसेंडिंग ऑर्डर, तो असेंडिंग ऑर्डर में जैसे जैसे वो एटॉमिक मासेस हर एक एलिमेंट के इंक्रीज होते जा रहे थे उस हिसाब से मेंडेलीव ने उस Periodic Table में एलिमेंट्स को डालना शुरू कर दिया। तो क्या होने लगे, धीरे धीरे एलिमेंट्स अरेंज होने लगे। लेकिन ना उन्होंने जो अरेंज किया था Periodic Table में, जो Periodic Table बनाया होगा, समझ लो इस प्रकार का टेबल होगा आपका, ठीक है ना, इस प्रकार से टेबल बनाया होगा, ये आपने टेंथ में पढ़ा है, ये सब चीज, ये सब चीज टेंथ में पढ़ा है ऑब्वियसली, बस एक तरीके से रिवीजन हो रहा है, थोड़ा सा ओवरव्यू हो रहा है। तो ये जो डब्बा था जिसको हम लोग बोलते हैं बॉक्सेस, ये जो डब्बा आपको दिख रहा है, क्या है ये, ये जो डब्बे आपको दिख रहे हैं इसको बोलते हैं बॉक्सेस, और ये बॉक्सेस में ही एलिमेंट्स आएंगे। तो उन्होंने जब एक एक करके वन बाय वन करके अरेंज करना शुरू कर दिया तो उन्होंने क्या रखा कि हॉरिजॉन्टल जो रो होते हैं, हॉरिजॉन्टल मतलब इस प्रकार के जो रो होते हैं इसको बोलते हैं हॉरिजॉन्टल रो, तो उन्होंने हॉरिजॉन्टल रो का नाम रख दिया पीरियड्स, और जो वर्टिकल कॉलम रहेंगे, मतलब इस प्रकार के जो कॉलम्स रहेंगे जो वर्टिकली अरेंज होते हैं, कॉलम्स जो होते हैं उसको नाम रख दिया ग्रुप्स। समझा? तो मेंडेलीव ने यह तैयार किया गया था। लेकिन देखो कभी भी कोई चीज जब तैयार हो रही होती है, खासकर साइंटिस्ट द्वारा डिस्कवरी होती है, इन्वेंशन होता है, तो उसमें कुछ ना कुछ फ्लॉज, कुछ ना कुछ ड्रॉबैक्स वगैरह निकलते हैं, करेक्ट है। तो ये सब चीज जब होने लगा तो एलिमेंट्स जो एक ही ग्रुप में जो थे, फॉर एग्जाम्पल आपने एक डब्बा बनाया था, ये जो डब्बा आपने बनाया था तो समझ लो कि इसमें कॉलम्स है, इसमें ग्रुप्स है, ठीक है, जो हॉरिजॉन्टल है वो कॉलम्स है, सॉरी हॉरिजॉन्टल रोज है और वर्टिकल ग्रुप्स है। तो ये जो ग्रुप्स है ना, इसमें जितने भी एलिमेंट्स रहेंगे एक के नीचे एक, एक के नीचे एक अरेंज जो किए रहेंगे, उसका ना प्रॉपर्टीज लगभग सिमिलर पाया जा रहा था। मतलब मेंडेलीव ने अपने Periodic Table के आधार पे क्या बताया कि जितने भी एलिमेंट्स एक ही ग्रुप में आ रहे हैं they are having similar properties, that is physical as well as chemical properties. तो ऐसा उन्होंने बताया। साथ ही में मेंडेलीव ने कुछ ना गैप छोड़ के रखा था, मतलब उन्होंने क्या किया, जब वो ये जो बॉक्सेस थे उसमें एलिमेंट्स जो है अरेंज जब कर रहे थे तो बहुत सारे ऐसे फेज आए कि एलिमेंट्स का जो एटॉमिक मास थे उनके बीच में काफी डिफरेंस आ रहा था। तो उन्होंने सोचा कि अगर आगे जाके कोई एलिमेंट डिस्कवर होता है, ठीक है, तो हम उस एलिमेंट को इस बॉक्सेस में फिलअप करेंगे, वो भी अकॉर्डिंगली। मतलब ऐसा वो श्योर नहीं थे, लेकिन फिर भी उन्होंने बहुत सारे गैप्स को एक तरीके से एक्सपेरिमेंट पर्पस जो है वो छोड़ के रखा था। तो जो गैप्स क्रिएट जो उन्होंने किया था ना, उसके बाद जितने भी नए नए एलिमेंट्स जो खोजे जा रहे थे वो सभी चीज ना वो बॉक्सेस में इजीली फिट हो पा रहे थे, that is according to their atomic mass. तो ये सभी चीज ना एक्सेप्ट कर लिया गया था साइंटिफिक कम्युनिटी द्वारा, क्योंकि देखो कोई भी साइंटिस्ट कोई भी डिस्कवरी जब करता है, इन्वेंशन जब करता है, तो उसको एक्सेप्ट करना है कि नहीं करना है, it is a group of community, there is a group of community of scientist जो ये सब चीज को देखते हैं, उसके एडवांटेजेस, ड्रॉबैक सभी चीज को देखते हैं और सब चीज को मद्देनजर रखते हुए ही उसको अप्रूवल मिलता है। जैसे आज के डेट में समझ लो कि मैंने कुछ खोज कर दी, तो मैं क्या डायरेक्ट लेके उसको घूमता रहूँगा? नहीं, पहले गवर्नमेंट देखेगी, गवर्नमेंट के साइंटिस्ट उसको देखेंगे, फिर जाके अप्रूवल देंगे कि हाँ भैया आप तुम यूज करो इसको, या फिर यह गवर्नमेंट अप्रूव हो गया है। तो सेम उसी प्रकार ये सब चीज होने लगा। लेकिन धीरे धीरे क्या हो गया कि जो मेंडलीफ थे उन्होंने इनर्ट गैस उस टाइम पे खोज नहीं हुआ था, तो जब मेंडलीफ थे तो उनको पता ही नहीं था इनर्ट गैस है भी या नहीं है, और वो श्योर नहीं थे उस चीज के लेके, तो उन्होंने वो चीज के बारे में ज्यादा नहीं कहा। लेकिन बाद में जब इनर्ट गैस की डिस्कवरी होने लगी तो उसको एक सेपरेट ग्रुप में ही रख दिया गया, एक अलग से एक उसके लिए सेपरेट अलग से ग्रुप बना दिया जिसमें जितने भी इनर्ट गैस थे, दैट इज हीलियम, ठीक है ना, जो था, ठीक है, नियॉन, ये सब थे ना, ये जो जितने भी आ, क्या बोलते हैं उसको, हमारा इनर्ट गैस जो होते हैं जिसको जीरो ग्रुप भी कहा जाता है, तो उसमें उसको रख दिया गया था। एंड धीरे धीरे बाद में क्या हो गया ना कि एक साइंटिस्ट आए जिनका नाम था हेनरी मोजली। तो हेनरी मोजली जब आए तो उन्होंने ये सब चीज देखा ना, तो उन्होंने भी एक एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया था, ठीक है। अब वो स्पेक्ट्रम एक्सपेरिमेंट जब उन्होंने परफॉर्म किया तो उन्होंने एक चीज पाया कि ये जो मेंडलीव बोल रहा है कि ये जो पीरियोडिक एलिमेंट को अरेंज किया गया है according to their atomic mass, ये ज्यादा सेटिस्फैक्शन नहीं दे रहा है। मतलब उसने बोला, किसने बोला, मुस्ली ने बोला। देखो मेंडलीव सक्सेस था, लेकिन एक छोटा सा डिसएडवांटेज क्या था कि मुस्ली ने जब एक्सपेरिमेंट किया तो उसने ये पाया कि जो एलिमेंट्स को अरेंज जो किया गया है according to their atomic mass ना, ये ज्यादा सेटिस्फैक्शन नहीं दे रहा है as compare to the atomic number. तो ये जो साइंटिस्ट था जिसका नाम था हेनरी मोजली, उसने बताया कि जो एटॉमिक नंबर है ना, इसके पास ज्यादा फंडामेंटल प्रॉपर्टी है as compare to atomic mass, ठीक है, यानी atomic number has more fundamental properties than the atomic mass. और इसीलिए बाद में जब ये मेंडेलीव का जो Periodic Table जो था उसमें क्या करना पड़ा, थोड़ा सा मॉडिफिकेशन करना पड़ा। तो ये जो मॉडिफाइड हो गया, ये जो मेंडेलीव का Periodic Table था मॉडिफाइड हो गया, तो उसमें उसको एक कंप्लीट तरीके से रिवाइज कर दिया गया और उसका नाम रख दिया गया modern periodic table, जिसमें स्टेटमेंट क्या कहता है कि the modern periodic law state that the physical and the chemical properties of elements are periodic function of their atomic number, not atomic mass. Mendeleev ने जब बनाया था स्टार्टिंग वाला, तो वो बोलता था कि जो फिजिकल एंड केमिकल प्रॉपर्टीज है are the periodic function of their atomic masses. लेकिन जब मुस्लिम भाई साहब आ गए तो उसने बोला कि नहीं भैया, ज्यादा फंडामेंटल प्रॉपर्टीज किसके पास है, एटॉमिक नंबर के पास है, तो एटॉमिक नंबर रहेगा एटॉमिक मास के बदले। तो जो अरेंज किया गया एलिमेंट जो था उसको फिर से रिवाइज तरीके से अरेंज किया गया और किसके आधार पर किया गया, एटॉमिक नंबर के हिसाब से। तो आज भी आप जब modern periodic table देखोगे, मैं अभी दिखाऊँगा फोटो, टेंशन मत लो, modern periodic table देखोगे तो वो नंबर के अकॉर्डिंगली अरेंज है, मास के अकॉर्डिंगली नहीं। तो जो भी नंबर्स रहेंगे, हाइड्रोजन पहले पे है, दूसरे पे हीलियम है, तीसरे पे लिथियम है, बोरॉन, इस प्रकार से अरेंज किया गया है, करेक्ट है। और इसी modern periodic table को एक और नाम से जाना जाता है जिसको हम लोग बोलते हैं long form of periodic table. क्या कहते हैं इसको?
Long form of periodic table. तो अभी मैं आपको डिस्प्ले करता हूं हमारा long form of periodic table और इसमें क्या-क्या चीजें हैं वो हम आपको बताएंगे। तो हमारा जो अगला टॉपिक है वो है दोस्तों structure of modern periodic table, one of the most important topic जो आपके एग्जाम में पूछेगा, डिस्क्राइब करने पूछता है या फिर शॉर्ट नोट भी पूछ सकता है। तो इसमें या तो आपको एक बेसिक सा स्ट्रक्चर ड्रॉ करना पड़ेगा modern periodic table का, जो कि इस प्रकार दिखता है, देख पा रहे हो आप लोग, this is the modern periodic table, ठीक है। ये तो आपके बुक में भी मिल जाएगा, आपको कहीं भी मिल जाएगा, टेंथ में भी हमने देखा था। तो ये पीरियोडिक टेबल क्या है, इसमें क्या-क्या एलिमेंट्स है, कैसे अरेंज है, क्या ग्रुप्स है, क्या ब्लॉक्स है, क्या ये है, ये सभी चीज ध्यान से पढ़ना है आपको और ये याद रखना है, बहुत ईजी है याद रखना। सबसे पहले तो इसमें क्या होता है ना, हॉरिजॉन्टल रोज होते हैं, जैसे मैंने आपको ऑलरेडी बताया, हॉरिजॉन्टल रो को पीरियड कहा जाता है। और कितने पीरियड है, वन से लेकर सेवन, मतलब सात पीरियड है। टोटल पीरियड कितने हैं, टोटल पीरियड है सेवन। वैसे ही जो वर्टिकल जो रहेगा, वर्टिकल कॉलम जो रहेगा वो ग्रुप्स है, और उसमें कितने ग्रुप्स है, वन से लेके एटीन, मतलब टोटल ग्रुप कितने हैं, एटीन। तो यहां पे आप modern periodic table पे आओ, this is the modern periodic table. तो यहां पे आप देखोगे टोटल कितना बोला मैंने, सात हॉरिजॉन्टल रोज है। तो हॉरिजॉन्टल रो मतलब ये वाले रो देख पा रहे हो आप लोग, मैं इसको रेड कलर से करता हूं, देखो ये एक, दो, तीन, ये चार, ये पांच, ये छह और ये सात, तो टोटल सात रो है। और रो को क्या नाम दिया गया है, पीरियड नाम दे दिया। क्या है, पीरियड, मतलब सात पीरियड है, ठीक है। और कितना मैंने कॉलम कितना बोला, ऐसे वाले वर्टिकल वाले कॉलम कितने हैं, अठारह। तो आप देखोगे वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, देखो नंबर लिखा हुआ है यहाँ पे टेन इलेवन ट्वेल्व, ऐसे करते करते टोटल अठारह। तो अठारह क्या है, ग्रुप्स है, और वो अठारह, अठारह जो कॉलम्स है उसका नाम क्या रखा गया, ग्रुप्स। मतलब एक चीज आपको पता चल गया कि in the modern periodic table there are seven periods and eighteen groups, ठीक है। और यही जो पीरियड्स है और यही जो ग्रुप्स है ना, इनके इंटरसेक्शन जब हो रहा है, मतलब जितने भी पीरियड है, आप देखो यहां पे ये जितने भी ग्रुप्स है और जितने भी पीरियड है, इनके इंटरसेक्शन के वजह से, मतलब इस प्रकार से इंटरसेक्शन हो रहा है, इस इंटरसेक्शन के वजह से ये जितने भी बॉक्सेस जो आप देख पा रहे हो, ये जितने भी बॉक्सेस जो आप देख पा रहे हो ना ये, ठीक है, ये जो बॉक्सेस आपको देख पा रहे हो, ये बॉक्सेस के अंदर एलिमेंट्स अरेंज होंगे, ये बॉक्सेस के अंदर ही क्या होंगे, एलिमेंट्स अरेंज होंगे, और इन्हीं इंटरसेक्शन की वजह से ये बॉक्सेस का निर्माण हुआ है। The boxes form by intersection of the groups and the period for elements, मतलब एलिमेंट्स को ही रखने के लिए वो बॉक्सेस का निर्माण किया गया है। और टोटल कितने बॉक्स है इस पीरियोडिक टेबल के अंदर, एक सौ अठारह बॉक्सेस है, जिसमें लगभग ये पीरियोडिक टेबल चार हिस्सों में डिवाइड किया है, चार ब्लॉक में डिवाइड हुआ है। एक है एस ब्लॉक, दूसरा है P block, D block, F block. तो वो कहां है, थोड़ा सा ये modern periodic table के ऊपर नजर डालते हैं और आपको ये चीज समझ में आ जाएगा, ठीक है। ध्यान से देखना दोस्तों, ध्यान से आप देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। एक सेकंड रुक जाओ बस। अब देखो, जैसे मैंने बोला कि सबसे पहला पॉइंट क्या था कि जितने भी एलिमेंट्स है वो अरेंज किए हैं एटॉमिक नंबर के आधार पर। देखो ये पहला हाइड्रोजन वन एटॉमिक नंबर है, देखो एटॉमिक नंबर ऊपर लिखा होता है, याद रखना, ठीक है, देख पा रहे हो। तो ये हाइड्रोजन, उसके बाद आता है हीलियम, तो देखो ये हीलियम सेकंड नंबर पे, यहाँ पे टू लिखा हुआ है, तो हीलियम, उसके बाद आएगा लिथियम थर्ड नंबर पे, देखो उसका बेरिलियम, फिर boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, नियॉन, ठीक है, इस प्रकार से। तो जितने भी नंबर्स है, जितने भी एलिमेंट्स है, एटॉमिक नंबर के आधार पे अरेंज किए गए। ये सबसे पहला पॉइंट। दूसरा मैंने बोला कि इसके अंदर सात ग्रुप है, तो सॉरी सात पीरियड है, सात पीरियड देख पा रहे हो, अठारह ग्रुप है, ये आपने देख लिया, दूसरा पॉइंट हो गया। तीसरा, जैसे मैंने बोला कि ये पूरा modern periodic table चार हिस्सों में डिवाइडेड है। कितने ब्लॉक है इसके अंदर? चार ब्लॉक है, S block, P block, D block और एफ ब्लॉक। तो कहां कहां है वो आपको कैसे याद रखना है। सबसे पहले ये जो हिस्सा आप देख पा रहे हो, ये इतना जो हिस्सा आप देख पा रहे हो, ये इतना, ये सिर्फ इतना जो हिस्सा है, ये है आपका एस ब्लॉक। क्या है? This is your S block, याद रखना, ठीक है। उसके बाद यहां से आ जाओ, ये जो बीच का हिस्सा इसको छोड़ के ये वाला जो हिस्सा आपको देख पा रहे हो, इतना हिस्सा, ये जो है ये है आपका पी ब्लॉक, ठीक है। ये एस ब्लॉक है, ये आपका क्या है, पी ब्लॉक है, करेक्ट है, याद रहेगा, एस ब्लॉक पी ब्लॉक। फिर बीच में आ जाओ, ये बीच का जो पोर्शन दिख रहा है आपको, ये सिर्फ इतना बीच का पोर्शन, ये जो बीच का पोर्शन दिख रहा है ये आपका है डी ब्लॉक, ठीक है। और इसी के अंदर कुछ एलिमेंट्स ऐसे हैं जिनको अलग से एक सेपरेट सीरीज में रखा गया है, जो कि है एक्टिनाइड्स एंड लैंथेनाइड सीरीज। तो उसको एक सेपरेट नाम भी दे दिया गया है और इसको अलग से bottom of the periodic table में रखा गया है, जिसको क्या नाम बोलेंगे, एफ ब्लॉक। तो देर आर फोर ब्लॉक्स। देखो ये अभी आप इलेवेंथ पढ़ रहे हो तो बहुत ज्यादा डिटेल में भी नहीं जाना है कि क्यों है क्या है, वो आप ट्वेल्थ में भी पढ़ोगे अगेन, लेकिन ये ब्लॉक्स आपको कैटेगराइज करना आना चाहिए, पहचानना आना चाहिए कि modern periodic table में ये जो हिस्सा है ये एस ब्लॉक है, उसके बाद यहां पे एक्सट्रीम राइट पे आओगे तो ये पी ब्लॉक है, बीच वाला डी ब्लॉक है, एंड ये जो नीचे होता है ये होता है आपका एफ ब्लॉक। तो S P D F block होता है। और यहां पे पहचान भी सकते हो, यहां पे देखो ये रेड कलर का जो दिख रहा है ये आपके अल्कली क्या है, मेटल है। तो हमेशा याद रखना कि दो पहला जो ग्रुप होता है, ये क्वेश्चन कभी कभार पूछता है, वैसे ट्वेल्थ में ज्यादा पूछने के चांसेस है, लेकिन अगर इलेवेंथ में हो तो भी आपको समझ में आएगा कि जो पहला ग्रुप है, group number one is known as the alkali metals. क्या बोलते हैं, इसके अंदर जितने भी एलिमेंट्स होंगे इसको हम लोग क्या बोलेंगे, अल्कली मेटल्स होंगे। कौन कौन से एलिमेंट है देखो, थोड़ा सा नजर डालते हैं हम लोग, क्या क्या है देखो यहाँ पे नजर डालो, हाइड्रोजन है, लिथियम है, सोडियम है, पोटेशियम है, रुबिडियम है, सीजियम है और क्या ये फ्रांसियम, क्या होता है पता नहीं, एफ आर सर्च कर लेना, ठीक है। सबके बारे में मुझे नहीं मालूम है क्योंकि बहुत सारे ऐसे एलिमेंट्स है जो एज ए सिंबल हमको पता नहीं चलता, क्योंकि उसका कभी यूज हमने देखा ही नहीं है हमारे, जब तक हम लोग नॉर्मल पढ़ाई करते हैं। जब आप केमिस्ट्री जाके और ज्यादा डिटेल में पढ़ोगे, लेट सपोज आप बीएससी करते हो केमिस्ट्री में, आगे जाके एमएससी करते हो, पीएचडी करते हो, तो आपको हर एक एलिमेंट तो है ना इजीली याद हो जाएंगे, हर एक सिंबल याद हो जाएंगे। लेकिन जैसे मैंने बताया क्या, अगर आप ट्वेल्थ तक के हो तो तीस तक भी अगर याद है तो it is very good enough, ठीक है। और नेक्स्ट हो गया, ये हो गया पहला ग्रुप। तो पहला ग्रुप को बोलेंगे अल्कली मेटल, याद रखना। दूसरा जो आपको दिख रहा है, दूसरा ग्रुप जो दिख रहा है, इसमें बेरिलियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम है, ठीक है ना, और क्या ये स्ट्रोंटियम है आई गेस, ठीक है, बेरियम है, रेडियम है, ये सभी जो है ना इसको बोलते हैं अल्कलाइन अर्थ मेटल। क्या बोलते हैं? अल्कलाइन अर्थ मेटल बोलते हैं। वैसे ही फिर आप देखोगे ये जो आपको येलो वाले जो दिख रहे हैं, येलो वाले, ये क्या है आपका ट्रांजिशन मेटल्स। फिर जो थोड़े से कम येलो दिख रहे हैं, अब मुझे क्लासीफाई करना थोड़ा मुश्किल लग रहा है, ठीक है, हाँ ये देखो, ये जो है ना इसको ही बोलते हैं, हाँ डी ब्लॉक, बराबर। तो डी ब्लॉक वाले जितने भी मेटल्स होते हैं except the lanthanide and actinide, ये जो होते हैं ना, इसको बोलते हैं हम लोग ट्रांजिशन मेटल्स। ये जितने भी दिख रहे हैं येलो वाले, ये ट्रांजिशन मेटल है, मेटल है। और ये जो दिख रहे हैं ना ये वाले इतने, ये इतने जो दिख रहे हैं ये वाले, कौन सा, एल्यूमिनियम, गैलियम, ये आपका आ, क्या ये लेड है, पीबी मतलब लेड होता है, ठीक है ना, और भी बहुत सारे हैं जो आप आइडेंटिफाई कर पाओगे। तो ये जो है ये बेसिक मेटल्स है, ये क्या है, ये बेसिक मेटल्स है। फिर आप देखो मेटलॉइड, जैसे मैंने आपको ऑलरेडी टेंथ में पढ़ाया था, एक जिगजैग लाइन होती है, देखो यहाँ पे ध्यान से देख लेना, अभी खत्म हो जाएगा बस पांच मिनट में, ठीक है, लेक्चर खत्म होने वाला है, बस ध्यान से देखना। ये जो एक जिगजैग लाइन होती है यहां से निकल रही है, ये दिख रही है आपको, ये एक जिगजैग लाइन के आसपास जो भी आपको ग्रीन कलर वाले दिख रहे हैं, ये क्या है आपके लिए, मेटलॉइड्स। क्या है, metalloids having the properties of both metal as well as metal. खासकर एग्जांपल के तौर पे silicon, gallium, sorry germanium, arsenic, ये सब आप लोग याद रख सकते हो, ठीक है। चार पांच एग्जांपल भी याद रखोगे तो भी काम चल जाता है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू। उसके बाद देखो नॉन मेटल्स कौन से हैं, तो जितने भी लाइट ब्लू दिख रहे हैं आपको, ये कार्बन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, ठीक है ना, ये जो दिख रहे हैं ये आपका क्या है, नॉन मेटल्स है। और फिर ये जो दिख रहे हैं आपको डार्क ब्लू वाले, fluorine, chlorine, bromine, iodine, astatine, ये जो है ना ये आपके हेलोजन ग्रुप है, ठीक है। ये सब चीज आपको बहुत काम आने वाला है, इसको लर्न करके रख लेना। नोबल गैस जैसे मैंने बताया था लास्ट वाला कॉलम एक अलग से ऐड किया गया है, इसको बोलते हैं नोबल ग्रुप या फिर जीरो ग्रुप भी कहा जाता है, इनर्ट गैस भी कहा जाता है, ठीक है। और जो ये लैंथेनाइड है और एक्टिनाइड है, ये वाला ये जो पोर्शन है ये है लैंथेनाइड, जिसका अलग से पूरा का पूरा क्या है रो दिया हुआ है, ठीक है, लैंथेनाइड सीरीज बोलते हैं। इसके बाद नीचे देखो एक्टिनाइड है, ये एक्टिनाइड का पूरा एक सीरीज है, इसको बोलते हैं एक्टिनाइड सीरीज, एक्टिनॉइड सीरीज, ठीक है। तो ये सभी चीज as a modern periodic table आपको लर्न करना है। ये modern periodic table अगर आप केमिस्ट्री में इंटरेस्टेड और आगे जाके आपको केमिस्ट्री पढ़ना है बहुत बेहतरीन तरीके से, तो इसको आपको अच्छे से पढ़ लेना है, क्या क्या इसके अंदर चीजें हैं, समझ में आ गया। तो बस यही था आज का पहला वीडियो। देखो ये चैप्टर हमारा आज शुरू हुआ है तो पहला ही वीडियो था, लेकिन बहुत इफेक्टिव था। उम्मीद करता हूं ये modern periodic table क्या होता है, इसके ये कहां से बना, कैसे बना, ये सभी चीज हमने डिटेल में बता दिया आप लोग को, तो उम्मीद करता हूं आपको समझ में आ गया होगा। इसी के साथ आज का वीडियो समाप्त करता हूं। Thank you so much for watching this video. ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज कमेंट करना, वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर से करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ। लेकिन एक छोटा सा रिक्वेस्ट ये है कि यार इलेवंथ स्टैंडर्ड के स्टूडेंट्स को बहुत लोगों को पता नहीं चल रहा है कि हम इतना उनके लिए मेहनत कर रहे हैं, तो please share to every eleventh standard student science stream का जो फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, बायो हमारे चैनल से आके फ्री ऑफ कॉस्ट अच्छे से पढ़ सकता है, ठीक है। तो प्लीज शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना और साथ में बेल आइकन को ऑल पे सेट कर देना, ठीक है। तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.